Hi guys, welcome back to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra और अब मैंने सोचा है कि चलो अब लिटरेचर की शुरुआत कर ही देते हैं और उसके लिए हमने यहाँ पर शगुन के लिए बुलाया है rattrap chapter को, जो कि flamingo का फर्स्ट chapter है, एकदम लास्ट लेसन वाला वाइब है इसके अंदर। और इसके साथ में सिर्फ एक chapter और प्रिपेयर आपको करना है और वो है इंडिगो। सो इसके बाद में उसको करेंगे flamingo से। अभी फिलहाल rattrap शुरू करेंगे। अच्छा, एक और चीज़ का आप ख्याल रखेंगे, आप जो भी chapter करते हैं आप सारे के सारे चैप्टर्स के अंदर मेक श्योर कि आप जो ऑथर्स हैं उनके नाम याद रख रहे हैं, क्योंकि ऑथर्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जहाँ तक बात आती है एमसीक्यूज़ की। और अगर एमसीक्यूज़ नहीं तो अगर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में कभी भी कमेंट या कॉन्ट्रास्ट करने के क्वेश्चंस आते हैं तो ऑथर को अगर आप रेफर करते हैं तो आई थिंक दैट्स हाउ आपको एक एज मिलता है, बिकॉज यू कैन शो कि आप पढ़ के आए हैं। सो मूविंग ऑन, uh, इस तरीके से हमारी सेल्मा लेगरलॉफ uh, दिखती हैं। अच्छा, ये जो पूरा का पूरा chapter है, इस chapter को किस तरीके से नरेट किया गया है? इस पूरे के पूरे chapter को नरेट किया गया है फेरी टेल मैनर में। फेरी टेल मैनर में जैसे नहीं होता एक था राजा एक थी रानी वाला, सो एग्जैक्टली वैसे ही यहाँ पर इस पूरे के पूरे chapter को नरेट किया गया है और सेल्मा लेगरलॉफ ने नरेट किया है। सो, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं chapter के अंदर है क्या। अच्छा, सबसे पहले तो आप में से आ, बहुत सारे बच्चे होंगे जो आ, जानते होंगे rattrap क्या है। rattrap इज चू चूहेदानी, चूहादानी। सो, एक ऐसे जाल होता है, एक पिंजरा होता है और उसके अंदर क्या होता है, एक हुक बना हुआ होता है। उस हुक में आप आ, ऐसे रोटी और घी लगा के रोटी वहां पे रख दीजिए। ये क्योंकि देसी चूहे हैं हमारे वाले, इंडिया के चूहों को चीज़ वीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, बोलते हैं कि आ, क्या अमीरों वाली चीज़ें खिला दी हमको। तो अभी उनको चीज़ वीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप वो टॉम एंड जेरी देख रहे हो तो हमारे यहाँ पे चूहे रोटी या ब्रेड या बटर से फंसते, तो आप वो लगा दीजिए, आप रखिए उसको और उसके बाद में वो आएगा चूहा, स्मेल करेगा, उसको खाने की कोशिश करेगा और वो पिंजरा बंद हो जाएगा और आप उसको बाहर छोड़ के आ सकते हो कि चलो अब निकलो। <laughs> सो एग्जैक्टली ऐसा यहाँ पे है। rattrap chapter का नाम जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल होगा पूरे chapter से, एंड ऑल्सो इसके लिए भी क्योंकि हमारा जो chapter के प्रोटोगोनिस्ट है, जो लीड है, वो कहीं ना कहीं rattrap से रिलेटेड है, ठीक है। सो आई होप अब आपको rattrap क्लियर हो गया। तो कहीं पे भी ये इस मेटाफर का इस्तेमाल किया जाए, पूरे chapter में rattrap को एक मेटाफर के जैसे इस्तेमाल किया गया है क्योंकि एक जाल है। हम लोग सब टेम्पटेशंस के पीछे भागते हैं और जैसे ही हम टेम्पटेशन को पकड़ लेते हैं, कोई भी टेम्पटेशन को कैच करते हैं, हम ट्रैप में फंस जाते हैं। ये फिर ऑन गोइंग है, चलता रहता है, चलता रहता है। अभी ये मिल गया तो अब वापस से चलता रहेगा, चलता रहेगा। तो ये एक जाल है और इस जाल को यहाँ पे एक मेटाफर बनाया है। सो यस, तो इसी बात पे चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले ये जो chapter है, इस chapter के अंदर बात की जाती है एक इंसान की। Once upon a time there was a man, एक इंसान की जो छोटे छोटे RATTRAPS बेचता है। ये जो RATTRAPS है ये वो वायर से बनाता है और ये खुद उन्हें बनाता है, क्योंकि ये जो वायर है, ये जो RATTRAP है, इसका मटेरियल इसे कहाँ से मिलता है, या तो स्टोर्स पे ये बैग करता है या बड़े बड़े फार्म्स में बैगिंग करके ये मटेरियल ले लेता है। ये जो बिजनेस है ये इतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है उसके लिए, इसके लिए वो क्या करता है, बेचारा बेगिंग करता है, भीख मांगता है या फिर छोटी मोटी चोरियां करता रहता है ताकि से वो दो वक्त का गुजारा कर सके। वो उसके कपड़े एकदम से फटे हुए होते हैं, उसके चीक्स एकदम ऐसे संकन होता है और हंगर जो है उसकी आंखों में चमक रहा होता है, ग्लीम कर रहा होता है, मतलब उसकी आंखों से दिख रहा होता है कितनी भूखी आंख है उसकी ऐसा, ठीक है। और अभी कोई नहीं इमेजिन कर सकता कि बेचारे इस RATTRAP सेलर की लाइफ कितनी सैड और मोनोटोनस है। रोज एक ही काम करना होता है, RATTRAP बनाना होता है, चोरी करनी होती है, हाँ भीख मांगनी होती है, और आ, ये उसकी कितनी सैड और मोनोटोनस लाइफ है। मैं आपको बताती हूँ, chapter में वेरियस थीम्स देखने को मिलेंगे आपको। chapter के अंदर काफ़ी सारे थीम्स देखने को मिलेंगे, पर chapter के बहुत अच्छा थीम अगर हम बात करते हैं ना कहीं ना कहीं, तो वो है आइसोलेशन का। अब आइसोलेशन, मुझे पता है आइसोलेशन एक ऐसा वर्ड है जिससे सब घबराते हैं, पर आइसोलेशन का मतलब है अकेलापन। यहाँ पर ये अकेलेपन की कहानी है। अभी आगे चल के हम बहुत सारे और लोगों से मिलेंगे एंड तब हमें पता चलेगा कि ये बहुत बड़ा मुद्दा है, मतलब लोग बहुत अकेला फील करते हैं, जिसकी वजह से कभी ना कभी ऐसी चीज़ें हो भी जाती हैं जो अभी आगे हमें पता चलेगी। तो बेचारा बेघर है और उस बेघर की जिंदगी देखो कितनी सैड और बोरिंग रही होगी। बेचारा रोड पे भटकता रहता है, अपने ही ख्यालों में खोया रहता है। देखो बच्चा वारी एक चीज सोचो, आपकी लाइफ में कुछ भी होता है, आप कोई आपके दिमाग में थॉट आता है तो आपको पता है कि मुझे किसको फोन, हेलो हाँ अरे स्वीटी मैं तेरे को क्या बता रही थी ना, हाँ मेरे दिमाग में, अरे हाँ मैं, वो एक्चुअली क्या है कि मेरे में दिमाग तो था पर मैंने कभी इस बात का घमंड नहीं किया। हमारे साथ में कोई थॉट आता है, हमारे पास में, हमारे साथ में कोई चीज़ अच्छी होती है तो हमारे पास में फ्रेंड्स और फैमिली होते हैं जिनके साथ हम शेयर कर सकते हैं। आप सोचो लाइफ में अगर आपको आपके मार्क्स को पड़ोसियों को बता के जलाने का अवसर ही ना मिले तो क्या मार्क्स आए आपके। मतलब जब तक चिल्ला चिल्ला आपकी आपकी मम्मी ना बोले अरे चिंटू की मम्मी, हाँ आपको पता है मेरे चिन्नू के 99 मार्क्स आए तो, तो क्या मजा। आप सोचो आप 99 मार्क्स लेकर आ गए हो, आपने आपकी आपकी मार्कशीट आपके सामने, कोई है ही नहीं जलने वाला। सो, इस ऐसी बेचारे की लाइफ है, अकेले ही घूमता रहता है, खुद ही सोचता रहता है, अपने दिमाग में कोई ना कोई थॉट्स प्रोड्यूस करता रहता है। जो कि एक दिन ऐसा हुआ उसके दिमाग में कोई थॉट आया जो बहुत एंटरटेनिंग था। सो, अभी इसके बाद में अभी वो RATTRAPS के बारे में ऐसे सोच रहा था। सो, एकदम से उसको एक आइडिया आया और वो आइडिया था पूरी दुनिया को लेकर। वो ऐसे सोचता है कि ये पूरी की पूरी दुनिया जो है अपने lands and seas and Goa and cities and villages, इन सब के साथ में ये पूरी दुनिया कुछ नहीं है, सिर्फ एक बड़ा सा जाल है। उसको ये थॉट आता है कि यार ये पूरी की पूरी दुनिया एक बड़ा सा जाल है। ये थॉट उसे आता है और जब उसको ऐसा लगता है, मतलब यू नो बोलता है ये और किसी रीजन से नहीं है, ये पूरे के पूरे दुनिया ने मोह पाया है। ये, ये ऐसा बच्चा और ही कभी कभी ऐसे ना अंगूर खट्टे वाली फीलिंग है ये। आपके पास कोई चीज़ नहीं होती ना तो फिर आपको ऐसा लगता है जाल है, मतलब अभी ऐसे अभी आपके मार्क्स आ रहे हैं, आप 99% मार्क्स लेकर आ रहे हो, 99 मार्क्स लेकर आ रहे हो, एकदम चिंटू इंटू से बातें हो रही है, और जैसे ही बाई चांस आपके मार्क्स आ रहे हैं ना, लाइक ये सब मोह माया है, अच्छे मार्क्स से क्या जरूरत है, बिल गेट्स को देखो, इनको देखो, उनको देखो, वो कोई अच्छे मार्क्स थोड़े थे, मैं वो बनूंगा। सो, एकदम एग्जैक्टली वैसा ही इसका कहीं ना कहीं थॉट इसके दिमाग में आता है। वो सोचता है और कोई रीजन ही नहीं है वर्ल्ड की एग्जिस्ट करने का, वर्ल्ड तो एग्जिस्ट ही इसके लिए करता है क्योंकि वर्ल्ड आपके लिए बेट्स, लालच सेट करता है, एकदम लालच सेट करता है। ये बेट्स जो है वो ये सेट करता है लोगों के लिए। ये क्या करता है, ये रिचेस प्रोवाइड करता है, पैसा, यू नो, पैसा प्रोवाइड करता है, जॉय प्रोवाइड करता है, शेल्टर प्रोवाइड करता है, फूड प्रोवाइड करता है, हीट प्रोवाइड करता है, क्लोथिंग प्रोवाइड करता है। ये सब कुछ ऐसे ऐसा प्रोवाइड करता है जैसे कि rattrap ने चीज या फिर पोर्क प्रोवाइड किया है। और जैसे ही आप इस जाल में फंस जाते हो, टेम्प्ट हो जाते हो और बेट को कैच करने की कोशिश करते हो, वैसे ही वो आपके ऊपर बंद हो जाती है और सारी चीजें खत्म। अब आप कुछ नहीं कर सकते, आपके पास में कोई एग्जिट नहीं है, अब आप उस ट्रैप में फंस चुकी हो, अब आप उस ट्रैप में ही रहोगे। सो ये जो है ये उनका एक आइडिया था। और जब उन्होंने ऐसा सोचा था तो ही वाज लाइक यार ये ऐसा कैसा थॉट आया है मुझे दिमाग में, बड़ा अच्छा थॉट है, अच्छा लग रहा है मेरे को ऐसा सोच के। उनको काफी एंटरटेनिंग लग रहा था, उनको ये ना काफी ज्यादा एंटरटेनिंग लग रहा था, बड़ा मजा आ रहा था उन्हें ऐसा सोच के ना। सो, अभी ये जैसे ही हुआ तो अभी आ, उसके पीछे कुछ रीजंस थे। देखो मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। अभी जो हमारे rattrap सेलर थे ना, उनके लिए वर्ल्ड कभी अच्छा तो रहा नहीं था। ऐसा तो था नहीं ना कि दुनिया में उनको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिली थी, वर्ल्ड उनके लिए बिटर था। तो नेचुरली वो भी वर्ल्ड के बारे में ऐसी ही चीज़ें सोचते थे, वो और कुछ सोच ही नहीं सकते थे, वो भी वर्ल्ड के बारे में ऐसा ही सोचते थे। तो यहाँ पे the world of course of course the world had of course never been very kind to him, इसीलिए वो एकदम से बहुत ही ज़्यादा uh, uh, जब उन्होंने सोचा वर्ल्ड के बारे में बुरा भला तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो गए, वो अच्छा लग रहा था उनको। अब ये जो था ये सोचना उनका चेरिश्ड पास टाइम हो गया था। ऐसा होता है, इसको हम लोग ना हमें हम इसको प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हमें जैसे मान लीजिए अब term1 ने धक्का दे दिया तो अभी अब क्या हमारे दिमाग में term 2 चल रहा है, तो अब term 2 का टाइम टेबल बनाने में बड़ा मजा आ रहा है कि चलो अब term 2 का टाइम टेबल बनाएंगे, एकदम चेरिश पास टाइम, कर कुछ ही नहीं रहे, कुछ नहीं हो रहा, कोई 10 घंटे पढ़ाई नहीं हो रही है, पर ये ऐसा एग्जैक्टली ऐसा था। अभी यहाँ पर वो बहुत सारी बहुत सारे जब इन चीज़ों के बारे में सोचता था तो बहुत सारे लोगों के बारे में सोचता था, ऐसे लोग जो कि इस पूरे माया जाल के अंदर फंस चुके हैं। और वो उन लोगों के बारे में भी सोच रहा था जो इन बेट्स के अराउंड सर्कल कर रहे थे, अभी फंसना बाकी थे। एक डार्क इवनिंग की बात है बच्चा पार्टी, जब वो रोड पे ऐसे ही भटक रहा था, सोच रहा था, उसे एक छोटू सा प्यारू सा ग्रे कॉटेज देखने को मिला। ग्रे कॉटेज देखने को मिला था, खूबसूरत सा ग्रे कॉटेज था। और हम स्वीडन की बात कर रहे हैं बच्चा पार्टी, अगर आप ठंड में स्वीडन देखोगे हो जन्नत। अरे पर मुझे पता है एक ऐसी जन्नत आप देख लो पूरी दुनिया के अंदर जो जितनी जन्नत है ना, उसकी एक ऐसा है कि आपको उस पूरी दुनिया का ग्लिम्स हमारे देश के अंदर मिलेगा। सो बस ऐसे कश्मीर चले जाओ और के, के स्वीडन चले जाओ, एकदम वैसा यहाँ पर एकदम ग्रे कॉटेज था रोड साइड पे। And he knocked on the door, उसने टक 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 नॉक किया to ask shelter for the night. Confidence ऐसा होना चाहिए, नहीं कॉन्फिडेंस आपके पास ऐसा होना चाहिए कि आपको, आपको, आप हो कौन, आप बैक करते हो, आपको लोग बड़ी मुश्किल से वायर दे रहे हैं यहाँ पे, पर आप, आपके अंदर कॉन्फिडेंस देखिए। आप, आप गए ग्रे कॉटेज में, आपने नॉक किया है कि अरे मेरे को आज रात रुकने दो यहाँ पर। Nor was he refused. Now यहाँ पर कुछ अजीब हुआ, उसने नॉक करके देखा, बोला आजमा लेते हैं किस्मत को। वो आजमाता है किस्मत को और किस्मत आ जाती है यार, किस्मत रंग लाती है यहाँ पर, उसको बिल्कुल रिफ्यूज नहीं किया जाता। Instead of the sour faces which ordinarily met him, अब यूजुअली वो जब भी ऐसा करता होगा, कभी लोगों के पास जाता होगा, आ, ऐसे दरवाजा खटखटाता होगा उनका, तो जरूर ऐसा होता होगा कि लोग उसके लिए ऐसा अजीब अजीब शक्ल बनाते होंगे, नहीं लेना हमको, जाओ यहाँ से, बहुत बुरी बात है। पर वो हमेशा ऐसा होता था उसके साथ में। पर ये जो ओनर था ये डिफरेंट था, ये एक बूढ़ा आदमी था जिसका कोई बीवी बच्चे नहीं थे, और जैसे ही उन्होंने देखा कि यहाँ पर कोई उनके दरवाजे पे आया है, एकदम से खुश हो गए। उन्हें लगा कि कम से कम कोई तो है जिससे मैं बात कर सकता हूँ। आइसोलेशन, rattrap सेलर अकेला था और उतना ही अकेला था ये ओल्ड पर्सन। इसको जैसे ही दिखा कि वो किसी से बात कर सकता है, ये आइडिया उसको खुश कर गया कि वाह मैं किसी से बात कर सकता हूँ, मेरी लोनलीनेस, अब मैं लोनली नहीं रहूँगा, एकदम ऐसा। Immediately he put the porridge pot on fire. ये कैसे, ये कैसा, ये कैसा खुश होना है कि खुशी के मारे दलिया बना दिया है। हाँ, हमारे यहाँ पे लोग खुश होते हैं, काजू की कतली लेकर आते हैं, ली-, लीजिए जी मुंह मीठा कीजिए, ये कैसा दलिया क्या बना दिया, दलिया बना दिया, खिचड़ी बना दी है यहाँ पे। बोला आप आए हो, एक मिनट रुको, ये लो, ये हमने यहाँ पर पॉट पे दलिया एकदम चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए, और उसको एकदम डिनर करवाया। इनफैक्ट एकदम बड़ा स्लाइस जो था टबैको रोल का उसने कट करके दिया और बोला ये बड़ा साइज, साइज जो है टबैको रोल का, इससे मैं भी स्मोक कर पाऊंगा और, अ, जो हमारे स्ट्रेंजर है वो भी स्मोक कर पाएंगे। बड़ा जेनरस आदमी था जी, बड़ा जेनरस आदमी।
Finally he got uh, uh, he got out an old uh, pack of cards. उसने एक ओल्ड पैक ऑफ कार्ड्स निकाला, मतलब मेरे ख्याल से ये तैयार था। ये ऐसा था जैसे हमारी नानियां नहीं होती हैं समर वेकेशन में हुआ करती थी, नानियां एकदम रेडी है। नानियों के पास में समर वेकेशन का पूरा पैकेज है। आप उनके पास जाओ, उनके पास बॉल पड़ी है, बैट पड़ा है, कार्ड पड़े हैं, कैरम पड़ा है, मतलब नानी आप ये इंतजार पूरे साल, और कितनी क्यूट होती है यार नानियां, सच में पूरे साल इंतजार करा करती थी। एकदम वैसे ही था। यहाँ पे खिचड़ी पिला, यू नो गरम कर दी, खिचड़ी खिला रहा है और साथ ही साथ में टबैको रोल के लिए स्मोक दे, स्मोक करने के लिए टबैको रोल निकाल लिया और साथ ही साथ में भी पैक ऑफ कार्ड्स भी निकाल दिया। म्योलिस कार्ड, उन्होंने म्योलिस खेला था, रमी कार्ड्स खेल रहे थे वो, और एकदम बेड टाइम तक उन्होंने साथ में मिलके कार्ड्स खेले हैं। अच्छा, अब इसके बाद में क्या हुआ, अभी जितना ओल्ड मैन जो था वो जेनरस था अपने you know जितना वो अपने पॉरेज या फिर टबैको के साथ में जितना अच्छा उसने दरिया दिली दिखाई थी अपने दलिया के साथ में और टबैको के साथ में, उतना ही ज़्यादा उसने, उतना ही ज़्यादा वो जेनरस हो गया था अपने सीक्रेट्स को लेके। ये वही बात है जो अभी हम स्टार्टिंग में कर रहे थे कि जब तक आपने कुछ अच्छा किया हो और आपने लोगों को नहीं बताया हो या आपके पास में लोग नहीं है बताने के लिए, तो फिर क्या अच्छा किया आपने। एग्जैक्टली यहाँ पर ऐसा ही था कि ये जो ओल्ड मैन था उसने देखा ओहो हाय कोई आया है, <laughs> एकदम से खुश हो गया। इसके साथ में जो भी इसके सीक्रेट्स थे, जो भी अच्छी अच्छी चीजें थी, इसने सब बता डाली स्ट्रेंजर को। The guest was informed at once that in his days of prosperity, उनको बताया कि जब मैं प्रॉस्परस हुआ करता था, जब मैं प्रॉस्परस हुआ करता था, his host had been a crofter, बोला मैं क्रॉफ्टर हुआ करता था और मैं you know, uh, ये uh, मैं क्रॉफ्टर हुआ करता था रामजो आयरन वर्क्स में और वहाँ पर मैंने लैंड पे काम किया है, मैं एक, एक क्रॉफ्टर के जैसे काम करता था रामजो में। ओके, अभी उसने बोला कि नाउ क्योंकि आपको पता है मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मैं ये सब नहीं कर पाता हूँ, तो ऐसे टाइम पर मेरी भैंसिया है ना, मेरी गैया है ना, हाँ, इसने मेरा बहुत साथ दिया है। बोला ऐसे टाइम पे अभी देखो तुम, बोला कि ये जो है अभी क्योंकि मैं ये नहीं कर पा रहा हूँ तो अभी उनकी काव जो है, बोला मेरी गैया ने, मेरी काव ने मेरे को बड़ा मदद की है, बड़ा मदद की है। बोलती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। मतलब आप सोचो लोगों को देखो, बेचारे के ना तो बीवी थे ना बच्चे थे, वो अपनी गाय की तारीफें कर रहा है, वो गाय की तारीफें कर रहा है। और मुझे लगता है बाकी लोग जो है ना क्रीमरी में उनसे झगड़ता होगा, नहीं नहीं आपकी आपकी गाय कहाँ इतना दूध दे पाती है, हमारी वाली देखो एकदम मम्मी स्टाइल में, आप आपका बेटा कहाँ मार्क्स लेकर आ रहा है, मेरे बेटे को देखो कब से तैयारी करा रही हूँ इसको, हाँ इस बार ये आएगा आईआईटी में, एकदम एकदम क्रैक करेगा ये।
एकदम ऐसा ही यहाँ पे था। बोला अरे मेरी बासी, मेरी गाय जो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, वो ना तो सिर्फ क्रीमरी, मतलब वो बोलो वो she could give milk for creamery every day, consumption के साथ में क्रीमरी के लिए रोज दूध देती थी वो। एंड लास्ट मंथ उसे थर्टी क्रॉनर का पेमेंट मिला है। क्रॉनर क्या है? स्वीडिश करेंसी। ये स्वीडिश करेंसी के बारे में बता रहे हैं। बोला लास्ट, लास्ट अभी मंथ में मुझे थर्टी क्रॉनर्स मिले हैं, थर्टी क्रॉनर्स का पेमेंट हुआ है। अब जब मैं समझा रही हूँ तो मैं साथ के साथ में आपको जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं वो हिंदी में समझाते चल रही हूँ। बट क्या होता है कभी-कभी आप ऐसा होता है कि नरेशन के अंदर आप वो कैच नहीं कर पाते, तो आपको ऐसे घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसकी वर्ड मीनिंग्स वाली video आएगी जिसके अंदर हर एक वर्ड जो है उसका अलग से मैं आपको, आ, मीनिंग सब कुछ समझा दूंगी, आ, विद करेक्ट प्रोनाउंसिएशन एंड ऑल। तो आप क्या कर सकते हो, वो जो video आएगी उसमें स्क्रीनशॉट ले लेना, अपने कॉ-, जो नोटबुक है उसमें ऊपर आप लिख लेना। और अच्छी चीज़ ये भी कर सकते हो कि अभी आप ये मार्क करके रख लो जो भी वर्ड्स आपको डिफिकल्ट लग रहे हैं, और जैसे ही वो मीनिंग, अ, वाली video आएगी उसके ऊपर मीनिंग लिख देना, क्योंकि जो वर्ड्स आपको डिफिकल्ट लग रहा है मैंने उसके हिसाब से उसे बनाया तो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। ऑलराइट, अब उसने बोला थर्टी क्रोनर्स मिले हैं मुझे, थर्टी क्रोनर्स। अभी यहाँ पर stranger must have seemed incredulous. Stranger ऐसे दिख रहा था, हाँ सच बता, सच बता तुझे थर्टी क्रोनर मिले। स्ट्रेंजर काफी ऐसा लग रहा था कि अभी यकीन नहीं हो रहा था उसको। इसके लिए ओल्ड मैन ने बोला रुक मैं बताता हूँ। वो एक के ऐसे आराम से बैठा था और बैठ के उठा, बोला रुक मैं बताता हूँ। गया और किचन में जाता है, वहां पर एक नेल थी, एक छोटी सी कील थी, उस कील पे लेदर पाउच था। लेदर पाउच निकाला और लेदर पाउच में से थर्टी क्रोनर की बिल्स निकाला और बोला ये देख, ये रहे थर्टी क्रोनर्स। अब उसके सामने रख दिया भाई, ऐसे करके सामने दिखा दिया, ये देख थर्टी क्रोनर्स। अरे he went to the window, leather pouch निकाला, वहां से थर्टी रिंकल, अ, अ, थ्री रिंकल नोट्स निकाले टेन टेन क्रोनर के, आईज ऑफ द गेस्ट के सामने रखा, nodding knowingly and then stuffed, uh, them back into the pouch. फिर बोला देख लिया, हो गई शांति, ये वापस डाल के वापस वहीं टंगा दिया। ये इतना क्या जेनरस होना भाई, आपने चोर को एकदम न्योता दे दिया, invitation. By the way invitation कैसा लगा आपको? आ, फटाफट से, आ, कमेंट डाउन करके बताओ। ऑल्सो इनविटेशन का मुझे पता है आपको एग्जाम्पल के बिना समझ नहीं आएगा, आपको अभी वहां तक केवल और केवल जितने रूल्स थे वो डाइजेस्ट करना है, एग्जाम्पल से एकदम चकाचक हो जाएगा, ठीक है। चलो, मूविंग ऑन, अब इसके बाद में देखो क्या होता है। The next day both men got up in good season. अगले दिन दोनों एकदम एकदम चंगे मूड में थे, एकदम गुड सीजन का मतलब एकदम मस्त मूड में उठे, बोला अरे वाह यार क्या मस्त है ऐसा। अभी क्रॉफ्टर अपने काव को मिल्क करने की जल्दी में था और दूसरा इंसान जो था वो इसके लिए उठ गया था क्योंकि घर का मालिक जाग चुका है और वो अगर बेड में होगा तो कितना गलत लगेगा, राइट? ऐसा। So they left the cottage, उन्होंने कॉटेज uh, एकदम सेम टाइम पे छोड़ दिया था और क्रॉफ्टर ने पूरा ऐसे uh, ताला लगाया, पॉकेट में uh, चाबी रखी और फिर वो दोनों चले गए। फिर वो दोनों चले गए। अभी यहाँ पे जो इंसान था rattraps के साथ में, उसने गुड बाय बोला, थैंक यू बोला। अब जैसे ही दोनों अपने अपने रास्ते चले गए, आधे घंटे के बाद, आधे घंटे के बाद में अभी हमारा जो rattrap सेलर है वो आता है और आकर और फिर क्या करता है, वहां पर जो विंडो पेन है उसे स्मैश करता है और वहां से सोचता है किधर गए किधर गए, निकालता है थर्टी क्रोनर्स जेब में रखता है, पाउच वापस से लटका देता है, चलता हूँ, ओके बाय बाय टाटा खत्म। तो अभी यहाँ पे rattrap पेडलर वो एकदम से डोर के सामने आया और वहां पे गया, पे, पेन को स्मैश किया उसने और क्या किया, वो पाउच को लिया, थर्टी क्रोनर्स उसमें से निकाल लिए। अभी उसने अपने पॉकेट में उसे डाला, वापस से केयरफुली उसने वो पाउच वहां पर लगा दिया। अब उसने जब वो अपने जेब में पैसा, अब देखो पैसे की अपनी अलग गर्मी होती है, आपके जेब में पैसा पड़ा हुआ है, आपने सौ रुपए आपने अभी अभी मम्मी से रो रो के मांगे, आपके जेब में सौ रुपए है, भाई पिलाएगा कॉफी, चलो आ जाओ, अरे क्या तू चिंता मत कर आ जाए यार। वो अपनी अलग ही होती है। नहीं तो फिर ऐसा होता है, अर्जुन आज देखना मैं तेरा सारा का सारा हिसाब चुका दूंगा, तू मुझे बता दे पिछला अकाउंट बता दे पिछला अकाउंट, एकदम ऐसा। वो जैसे उसके पॉकेट में मनी था उसको काफी अच्छा लगा अपनी स्मार्टनेस के बारे में, you know मुझे पता ही नहीं था, मुझे पता ही नहीं था कि मैं इतना स्मार्ट हूँ। अब इसके बाद में उसे ये जरूर पता था कि उसकी स्मार्टनेस अभी ऐसे एकदम धरी की धरी रह जाएगी, पुलिस ने पकड़ लिया तो, तो उसने सोचा मैं रोड से नहीं जाऊंगा, मैं जंगल के रास्ते से जाऊंगा। तो फिर वो सोचता है मैं जंगल के रास्ते से जाऊंगा, वो जंगल की तरफ भागने लगता है। So he ran into the woods, वो वुड्स में चला जाता है। ड्यूरिंग द फर्स्ट आवर्स उसको कोई डिफिकल्टी नहीं हुई, अभी गर्मी, वही गर्मी थी पैसे की, आराम से चले जा रहा है। बोला अच्छा यार क्या मस्त मजा आएगा, मजा आएगा, थर्टी क्रोनर से क्या करूंगा, क्या क्या करूंगा ऐसा। Later in the day it became worse. अब वो चीजें खराब होती जा रही है, मतलब इतना घना जंगल, इतना बड़ा जंगल जिसके अंदर वो जा चुका था, अब उसे बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा।
उसने खूब कोशिश की, उसने सोचा कि मैं चलूं यार, मैं सही डायरेक्शन में चलूं, पर वो इतना स्ट्रेंजली उसके पास चल रहे थे कि उसे ऐसा लग रहा था कि वो एंड पे ही नहीं आ रहा है, मतलब इसका कोई एंड ही नहीं है। एंड फाइनली उसे ये रियलाइज हुआ है कि वो सेम पाथ पे चले जा रहा है, गोल गोल होकर सेम पाथ पे आ रहा है, फिर गोल गोल होकर। वो बोल रहा है यार ये क्या हो रहा है यार, ये सेम पाथ पे घूमे जा रहा है, पाथ सेम पाथ पे घूमे जा रहा है। थोड़ी देर में उसे ये पता चलता है, ऑल एट वंस उसने सोचा ओ माय गॉड, वर्ल्ड जो है वो एक RATTRAP है। जब आप एकदम गिव अप कर देते हो तो ऐसे थॉट्स आ जाते हैं, मतलब स्पेशली जब आप एग्जाम लिख रहे होते हो, आपने एग्जाम लिख दिया तो अब आप, आप आराम से एग्जाम लिख रहे हो, ठीक है अभी एग्जाम लिख रहे हो, लिख रहे हो, लिख रहे हो, लिख रहे हो, और फिर एकदम से क्या होगा, किसी क्वेश्चन के बारे में आप सोच रहे हो, फिर आप सोच रहे हो, फिर आपने सब प्लानिंग कर ली, फिर मैं कनाडा जाऊंगा, आप समझ रहे हो, फिर आपकी वो मतलब वहां पर <laughs> अभी सोच वो काम करते करते आपको हाँ फिर मैं कनाडा जाने वाला हूँ, नहीं मैं ऐसा कर लूंगा, मेरे पासपोर्ट की कोई जरूरत नहीं मुझे, <laughs> मैं जालियों से जाऊंगा चल चल के, ये अपना अलग ही चल रहा है। यहाँ पे वो एकदम इस हालत के अंदर है कि वो वहीं पे घूमे जा रहा है, वहीं पे घूमे जा रहा है, वहीं पे घूमे जा रहा है, और उसके बावजूद अब क्या कर रहा है, आप सोच रहे हैं कि वर्ल्ड जो है वो एक RATTRAP है, और ये सोच रहा है कि अब उसकी बारी आ चुकी है, अब उसे ये पता, ये उसे ये लग रहा है कि ये उसकी बारी आ चुकी है, अब उसकी खैर नहीं है, वो खुद से फंस गया है, उसको एक बेट, एक लालच ने फंसा दिया है, और इसीलिए ये जो पूरा का पूरा फॉरेस्ट जो है अपने ट्रंक्स एंड ब्रांचेस और टिकट्स के साथ में, लॉग्स के साथ में, ये सब कुछ ऐसे बंद हो गया है उसके ऊपर जैसे कि एक इम्पेनिट्रेबल प्रिजन हो, मतलब एक ऐसी जेल हो जहां से आप भाग नहीं सकते, एकदम ऐसा हो गया है। तो बोला कि मैं तो यहाँ से कभी नहीं निकल पाऊंगा। आपको पता है ये दिसंबर, लेट दिसंबर की बात है, लास्ट वीक की ऑलमोस्ट बात है, जब डार्कनेस जो थी वो ऑलरेडी पूरे फॉरेस्ट को घेर चुकी थी, एंड इनफैक्ट इसकी वजह से डेंजर इंक्रीज हो गया था। मतलब आप सोचो आप फॉरेस्ट में हो या आप अकेले रात में भी चल रहे हो ना, और पीछे से आपको थोड़े से फुटस्टेप्स की आवाज आती तो आपको ऐसा लगता है हे, हे हनुमान, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, <laughs> ये पीछे कौन है, अरे क्यों दीदी मैंने आपका क्या बिगाड़ा है, आप ऐसे क्यों कर रहे हो, वो एकदम ऐसे वाली फीलिंग आ रही होती है। तो सोचो यहाँ पे घने जंगल के अंदर अकेला, वो भी दिसंबर में एकदम अंधेरा हो चुका है। सो इज लाइक अरे यार अब मैं क्या करूं, और एकदम से वो सैड भी हो गया था, उसे लगा था पैसा खर्च करूंगा, एकदम अमू-, अमीर तो मैं बन ही चुका हूँ, पर एकदम से सैड हो गया था, उसे कोई वे नहीं दिखा, वो एकदम से ग्राउंड पे बैठ गया और एकदम इतना थक गया जैसे बस मरने वाला, उसे लग रहा था कि ये उसका आखिरी मोमेंट है, उसका आखिरी दिन आ चुका है। अब जब उसे ऐसा लग रहा था, जब उसको एकदम उसने अपना पूरा जो एक गिव अप कर दिया था और अपना सर पूरा उसका जमीन पे लग चुका था, तब आवाज आई, उसे अजीब सी आवाज आ रही थी जैसे कोई हथौड़ा मार रहा है, ऐसा लग रहा था जैसे कोई हथौड़ा मार रहा है, एक बहुत रेगुलर थम्पिंग उसे महसूस हुई। उसे लगा यार ये क्या आवाज है, ये कैसी आवाज है।
ये ये आसपास कुछ है, यहाँ पे लोग हैं क्या? उसे पता था कि ये तो हैमर स्ट्रोक्स हैं जो कि मिल से आ रहे हैं। उसे लगा कि जरूर यहाँ पे लोग होंगे, चलो मैं भागता हूँ। तो एकदम उसने क्या किया, अपनी सारी की सारी ताकत को समन किया। समन करने का मतलब होता है इकट्ठा करना। एकदम अपनी सारी ताकत जी जान को इकट्ठा किया और उसके बाद में वो उठा और उसने कुछ स्टेप्स स्टैगर की in the direction of the sound. उसने सोचा मैं साउंड के डायरेक्शन में चलता हूँ, पहुँच जाऊँगा, और वो आके रुक गया रामजो आयरन वर्क्स। कर्मा। रामजो आयरन वर्क्स में आके रुका। ये रामजो तो वही है ना जहाँ पे वो, जिसके घर पे मैंने चोरी करी है अभी, जो, जो क्रॉफ्टर काम किया करता था। सो, वहाँ पर आ गया और उसके बाद में आ, उसे लग रहा था which were now close down. ये मतलब अभी थोड़े से अभी रुक गए थे। अभी पहले तो सारी चीज़ें एकदम वैसे चलती थी एक नॉर्मल मिल्स में जैसे चल रही होती थी। काफ़ी बड़े बड़े यू नो आयरन ओर के लिए काफ़ी फेमस है और ये पूरी की पूरी स्टोरी जो है ये स्वीडन की माइंस के अंदर सेट की हुई है। ये भी आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है। सो, यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा था कि अभी आ, आ, काम चला करता था और जब काम चलता है तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे चहल पहल होती है, लोग लेकर आ रहे हैं आयरन ओर और उसको यू नो स्मेल्ट किया जा रहा है एंड ऑल। और इनफैक्ट कोल की डस्ट जो थी वो पूरे के पूरे ऐसा होता था कि रोड्स के ऊपर जम जाती थी तो काली दिखती थी रोड्स, तो ऐसा तो कहीं ना कहीं ये उन्होंने बताया कि ऐसा दिखता था। सो अभी during one of the long dark evening just before the Christmas, अभी वहाँ पे मास्टर स्मिथ जो थे, आ, मास्टर स्मिथ और उनके हेल्पर जो थे वो बैठे हुए थे। वो देख रहे थे और वो देख रहे थे उस आ, वहाँ पर फर्नेस को, मतलब वो वहाँ पर बैठे हुए हैं, वेट कर रहे हैं एकदम फर्नेस के पास में वेट कर रहे हैं कि ठीक है भाई अभी ये कब ये जो पिग आयरन है इसका कुछ होगा कि अभी हमने फायर में इसको रखा है, ये कब तैयार होगा, कब इसको हम लोग कन्वर्ट कर पाएँगे, ऐसा कि ठीक है अब इसको कब हम एनविल पे पुट कर पाएँगे, शेप दे पाएँगे ऐसा। सो, अभी यहाँ पे कोई ना कोई ऐसे उठता था कि चलो अब मैं जाता हूँ, और फिर वो जाकर क्या करते थे, वो उसको एकदम से ऐसे स्टर करके आते थे। अब ऑब्वियसली ये कोई मैगी नहीं बन रही है जिसके अंदर आपने क्या किया कि चलो कोई बात नहीं टेस्टी मसाला है ऐसे ऐसे कर लेता हूँ। यहाँ पे आयन है, अंदर अंदर आयन है, इसके लिए वो आयन की स्टिक लेते थे, ऐसे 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 करके आ जाते थे। अभी एकदम से कहीं ना कहीं क्योंकि वो वहाँ पे पास जाते थे इतना आग के, तो एकदम से पसीना जो था वो टपकने लगता था उनमें से, वो एकदम पसीना आ जाता था। सो, अभी ये ऐसा ही कस्टम था और इनफैक्ट एज कस्टम यहाँ पर ये ब्लैक स्मिथ थे तो इसीलिए कुछ नहीं पहनते थे, बड़ा सा शर्ट पहनते थे और उस बड़े से शर्ट के नीचे वुडन शूज ये पहना करते थे। तो बड़ा सा शर्ट और नीचे वुडन शूज, ऐसे ये इनका क्लोथ्स थे।
अब यहाँ पर ना बहुत सारी, बहुत सारी इस पूरे के पूरे फौज के अंदर, मिल के अंदर बहुत आवाज़ें आ रही थी। मतलब आप सोचो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं आ, ये कोल की गिरने की आवाज़ आ रही है और क्रैक करने की आवाज़ आ रही है, वो उनको फूंक दे रहे हैं तो उसकी आवाज़ आवाज़ आ रही है। इनफैक्ट अभी आपको पता है कि आ, पास में वाटरफॉल है, तो वाटरफॉल और विंड क्या है कि विंड एकदम से उस वाटरफॉल का पानी जो है वो लेकर आती है वहाँ पर, तो एकदम एक तरीके से बारिश होती है, तो वो जो छत पर गिरती है तो उसकी आवाज़ें आ रही है। सो ये सारी सारी जितनी आवाज़ें थी, इस आवाज़ के अंदर हो सकता है, हो सकता है कि इस नॉइज के अंदर ब्लैक स्मिथ ने क्या किया, उन्होंने नोटिस नहीं किया कि एक इंसान आ चुका है, उसने दरवाजा खोल लिया और वो फौज में सामने सामने बैठा हुआ है। Until he stood so close, uh, stood close up to the furnace, जब तक वो इंसान फर्नेस के पास आके हुई, वो लाइक, ओके यार अभी ठंडे, ओ my गॉड। जब तक वो एकदम उसके पास, जब तक वो एकदम उसके पास आकर नहीं खड़े हो गए थे, तब तक उन्होंने नोटिस भी नहीं किया कि अंदर कोई आ, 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 आया था। श्योरली देखिए ये एक अनयूजुअल चीज़ नहीं थी, क्योंकि बेचारे जो लोग बेघर थे, जिनके पास में आ, कोई घर नहीं था, ये आप सोचिए कि हम लोगों को, in fact this is, this can be your moment of gratitude, आपको एक मिनट निकालना चाहिए और भगवान जी को, यूनिवर्स को थैंक यू बोलना चाहिए, क्योंकि आ, सर्दियों के अंदर हमारे सर के ऊपर छत है और आ, हमारे मॉम डैड ने इतना काम किया, हमारे एंसेस्टर्स के कार्मास है कि जिसकी वजह से हम लोग ये कम से कम जैसा भी हमारा ज़िंदगी है आ, बहुत बेटर, बेटर है बहुत लोगों से। ऐसे लोगों के पास में रहने के लिए जगह नहीं है, तो ये ऐसा ही था, बेचारे के पास में ठंड में कहीं जाने की जगह नहीं थी, तो ये काफ़ी अनयूजुअल नहीं था कि आ, एकदम ऐसे फर्नेस को देखकर भीगता भिगाता कोई एक वैगाबॉन्ड वहाँ पर आ जाए। बहुत सारे वैगाबॉन्ड्स वहाँ आया करते थे। सो यस, तो बोला कि ज़रूर वो सूटी पेंट्स बाहर ऐसे ग्लो आ रहा होगा ज़रूर, आ, इसका फर्नेस का, इसके लिए वो ग्लो को देखकर आ गया होगा। Now blacksmith glanced only casually and indifferently at the intruder. Intruder का मतलब है घुसपैठिया। घुसपैठिए को अभी ब्लैकस्मिथ ने देखा, एकदम कैजुअल ग्लांस था, ऐसे देखा और फिर अपने काम में लग गया। He looked the way people of his type usually did. वो एकदम वैसा ही दिख रहा था जैसा कि वैगाबॉन्ड्स दिखते हैं, बड़ी सी से आ, बड़ी सी दाढ़ी और एकदम से फटे पुराने कपड़े और RATTRAPS उसने क्या कर रखा था यहाँ पे ऐसे चेन बना के RATTRAPS यहाँ पे लटका रखे थे, तो चलता था तो RATTRAPS डैंगल किया करते थे। सो एग्जैक्टली वैसा उसका पूरा लुक था। अभी उसके बाद में उसने परमिशन मांगा, बोला कि मैं रुकना चाहता हूँ यहाँ पे, प्लीज़ मुझे रुकने दो। तो अभी ब्लैकस्मिथ ने बड़ा हॉटी कॉन्सेंट दिया, बोला हम्म हम्म चलो ठीक है ठीक है ठीक है, ऐसा बड़ा ऐसे नॉड कर दिया बस, और कुछ बोला ही नहीं, एक सिंगल वर्ड भी नहीं बोला, सिर्फ नॉड कर दिया, बोला चल ठीक है रह ले।
अभी ट्रैम्प को यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं थी। ट्रैम्प ने बोला रिश्ता बनाने नहीं आया हूँ मैं यहाँ पे, अपने आप को गर्म करने आया हूँ, मैं निकल लूंगा, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। तो अभी वो वहां पर बात करने नहीं आया था, वो अपने आप को गर्म करने आया था, सोने आया था। अब उस टाइम पे रामजो आयरन मिल्स जो था वो एक बड़े ही प्रोमिनेंट आयरन मास्टर चलाते थे, और ये prominent iron masters quality, quality iron क्या करना चाहते थे, बाहर, अ, एक्सपोर्ट करना चाहते थे। तो इसके लिए वो क्या करते थे, वो कुछ इंस्पेक्शन पे आया करते थे। तो सुबह का इंस्पेक्शन वो कर चुके थे, वो रात के इंस्पेक्शन के लिए आए थे। और जब वो अपने नाइटली राउंड्स की ऑफ इंस्पेक्शन के लिए यहाँ पर पहुंचे तो देखो क्या हुआ। नेचुरली जैसे ही वो एंटर होते हैं, लाइक चलो इंस्पेक्ट, अब उन्होंने नेचुरली देखा कि यार वहां पे रैगामफिन कौन है। आप चिंता मत कीजिए अगर आपको ये रैगामफिन वर्ड का मतलब समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि आप बड़े वाकिफ हैं इससे। ये एकदम ऐसा आपकी मम्मी बोलती क्या है बेटा, मेरे को तो इतनी रजाइयों के अंदर तू दिखा भी नहीं, क्या है ना, एक बज चुकी है, एक बजे तक कोई एक इंसान ऐसे पड़ा रहेगा तो ऐसे ही लगेगा रजाइयों का ढेर है। रैगामफिन, रैगामफिन बोला ये फटे पुराने कपड़ों का इसे ढेर कहाँ से आ गया है यहाँ पे। उन्होंने देखा उसको और देखा कि यार मैं देखूं तो सही, फर्नेस के पास में वो गए और जैसे इस फर्नेस के पास में जा रहे थे उस बेचारे के कपड़े जो थे वो इतने गीले हो गए थे और वो फर्नेस के इतना करीब इतना चिपक के सो रहा था कि उसके कपड़े जो गीले हो गए थे उसमें से स्टीम निकल रही है, कपड़ों में से स्टीम निकल रही थी, धुएं निकल रहे थे। So iron master did not follow the example of blacksmith. उन्होंने बोला मैं ब्लैकस्मिथ जैसा नहीं करूंगा, मुझे पूरी पंचायती है, कौन है ये इंसान। इसीलिए वो गए और उन्होंने स्ट्रेंजर को देखा, है ना, उसके पास में गए और बड़े केयरफुली गए, जाकर देखा और उनके क्या किया उन्होंने, वो जो हैट उन्होंने लगा रखी थी हटाया उसको, और जैसे ही उन्होंने बेटर व्यू के लिए उस इंसान के फेस को देखा तो उन्हें क्या देखने को मिलता है, oh but of course it is you Niels Olaf. बोला अरे ये तो तुम हो नील्स, हाय, एकदम ऐसा बोला अरे ऑफ कोर्स ये तो तुम हो, हाउ डू यू लुक, ये कैसे दिखते हो तुम। वो जो इंसान था RATTRAPS, अ, सेलर, वो, वो बोलता है मेरे को कोई क्लू नहीं है, एकदम वैसा ही है जैसा आप आराम से क्या कर रहे हो, आपके हाथ में प्लेट है, उस प्लेट के ऊपर, अ, पिज्जा के चार स्लाइसेस हैं क्योंकि शादी के अंदर एक कोने में पिज्जा मिल रहा है और आपको पता चल गया, आपने वहां पे लाइन में खड़े होके चार स्लाइसेस ले लिया, आप एकदम आराम से चल रहे हो और एक आंटी आ रही है, अरे चुन्नू, अरे तू कितना बड़ा हो गया रे, हाँ तेरे को पता है मैं तेरे को नैपीज में सुलाया करती थी, मैंने देखा तेरे को, तू कितना बड़ा हो गया, आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ये कौन आंटी है, ये कौन, कौन चुन्नू, मैं कोई चुन्नू नहीं हूँ, पर देन यू हाँ आंटी हाँ।
तो आपको आप एकदम ऐसे हो रहे हो कि मैंने इन आंटी को देखा ही नहीं है, एज लॉन्ग एज वो मेरे को पाँच सौ रुपए का नोट देकर जाए, हाँ आंटी बड़ा तो हो गया हूँ मैं, वो आराम से ऐसे, अरे आंटी अरे ऐसे ममता ऐसे करते, लो आंटी आपके पाँव छू लेता हूँ, आप मेरे को दे दो पाँच सौ रुपए, एकदम ऐसा। तो जैसे वो आंटी दिखती है और आपको ऐसा लगता है यार ये कौन है, पर आप कुछ कहते नहीं हो। क्यों नहीं कहते? क्योंकि देर आर चांसेस कि वो एकदम हाथ में आपके सौ पाँच सौ रुपए पकड़ा देंगे और बोलेंगे मम्मी को मत बताना, रख ली और रख ली रख ली, ठीक है आंटी रख लेता हूँ, एकदम ऐसा। ये अभी आप उसने बोला तुम कैसे दिख रहे हो, तो अभी, अ, आए वो, अ, rattrap सेलर सोचता है यार अब मैं जानता तो हूँ नहीं इसको, इंसान, इंसान को मैंने कभी देखा नहीं है, पर क्या पता ये मेरे पे तरस खा दे और तरस खा के कुछ डॉलर्स फेंक जाए, अ, कुछ क्रोनर्स फेंक जाए मेरे ऊपर कि ले यार तू जी ले अपनी जिंदगी। <laughs> अच्छी बात है ना, इसीलिए वो कुछ बोला नहीं। द मैन विद rattrap, उन्होंने देखा नहीं था उनको, आयरन मास्टर को, और उनको पता नहीं था उनका नाम भी क्या है, पर उन्होंने सोचा कि क्या पता अगर ये आ, मेरे को अपना पुराना जानकार समझ रहा है तो हो सकता है कि कपल ऑफ क्रोनर्स देकर चले जाए, इसके लिए उन्होंने सोचा मैं कुछ नहीं कहूँगा अभी इनको, ऐसा। Yes, uh, God knows things have gone downhill with me. आपको तो अभी ये जो चुन्नू वाली आंटी, आपको ये भी नहीं पता कि पटर्नल साइड से कहाँ से, ये मटर्नल साइड से, मेरे पापा की साइड से कि मम्मी के। आपको शादी में बस ऐसी ही मिल गई है और उसके बाद में आप मम्मी को बोल रहे हो मम्मी आज मेरे को ना ब्लू कलर की साड़ी में वो आंटी मिला, अरे अच्छा वो, हाँ वो तो अपन पुराने घर में रहते थे ना, हाँ उसमें पांच गली छोड़ के हमारी पड़ोसन थी, क्यों हैरस करवाया मम्मी मेरे को फिर, हाँ इतने सारे लोगों के सामने नैपी में कह गई वो मेरे को, ये ऐसे क्या मैं आपके अपने बच्चा नहीं हूँ मैं यहाँ पर एग्जैक्टली ऐसा था। तो अब उनको पता नहीं है कि ये कौ-, कौन है, इससे कैसे बात करे, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, तो बोला हाँ क्या करूँ यार मेरी किस्मत थोड़ी खराब थी। अ, इतने में वो बोलता है यू शुडंट हैव रिजाइन, भाई तुम्हें रेजिमेंट से रिजाइन नहीं करना चाहिए था। अब इसके बाद में सोचा अच्छा मैं रेज-, रेजिमेंट में था, आ, या दैट वाज अ मिस्टेक, मैं अगर नहीं करता तो आज मेरे साथ ऐसा नहीं होता। वो ऐसे उसको कैरी कर रहा है, झूठ को चला रहा है आगे, चलो अच्छी बात है। वेल बोला अच्छा चलो कोई बात नहीं, अब जो हो गया वो हो गया, अब चलो ऐसा करो अभी तुम फटाफट से मेरे साथ घर चलो। भाई आंटी आए, आंटी आकर आपको व्यवहार दिखाए, सौ पाँच सौ रुपए देकर चली जाए, सब ठीक है, पर आपको बोले कि चल बेटा घर चल। आंटी मैं आपको जानता तक नहीं हूँ, ये क्या चल रहा है, ये कौन सा किडनैपिंग का बिजनेस खोला है आपने, मेरे पापा फिरौती नहीं दे के वो कहेंगे रख लो, <laughs> हाँ आप ही रख लो कोई बात नहीं, क्या कहाँ लेकर जा रही हो आंटी मुझे, एकदम ऐसा। उसने बोला घर चलो, उसने बोला यार मैं तो क्रोनर के चक्कर में, मैं क्रोनर्स के लिए इतना रो रहा था, ये तो घर ले जा रहा है, मैं नहीं जाऊंगा इसके साथ में घर। To go along up to the manor house and be received by owner like an old regimental comrade, however, did not please the tramp. बोला नहीं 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 मैं नहीं फंसूंगा, एकदम ऐसा।
No I could not think of it. बोला नहीं नहीं मैं नहीं चल सकता। एकदम से वो अलार्म हो गया था, एकदम चौंक गया था, चौकन्ना हो चुका था वो। अब उसके बाद में जय क्यों हो गया था, क्योंकि उसको पता था जेब में थर्टी क्रोनर्स है, थर्टी क्रोनर्स जेब में पड़े हुए हैं ऐसा। तो बोला अगर मैं मैनर हाउस गया तो एकदम ऐसा होगा कि शेर को मैंने बोल दिया हेलो शेर जी, यस आज मैं ब्रेकफास्ट के लिए आया हूँ, हाँ मेरे को पता है कि आपका पेट वेट भरेगा नहीं, पर फिर भी रख लो मुझे। बोला एकदम ऐसा हो जाएगा भाई कि लायन के सामने मैंने अपने आप को दे दिया है, मैं तो नहीं जाऊंगा। इसीलिए उन्होंने बोला कि वो यहाँ पे सो जाते हैं और अभी एकदम से वो चले जाएंगे, भग जाएंगे यहाँ से ऐसा। अब आयरन मास्टर को लगा कि ये जो है उनके दोस्त जो उनको लग रहे थे दोस्त हैं, उन्हें लगा कि यार बेचारा ऐसी इसके कपड़े ऐसी हालत है, जरूर शर्मा रहा होगा, इसीलिए अपने फटे पुराने कपड़ों को देखकर शर्मा रहा होगा। Please don't think that I have such a fine home that you cannot show yourself there, he said. बोला अरे आप ऐसा मत सोचो कि मेरे पास में बहुत अच्छा घर है जहां पर आप अपनी शक्ल नहीं दिखा सकते हो। एलिजाबेथ की तो डेथ हो चुकी है, एलिजाबेथ की तो वो तो उसकी डेथ हो गई, आपको तो आपने तो सुना ही होगा। अभी ट्रैम्प सोच रहा है कौन एलिजाबेथ की डेथ हो गई यार, मेरे से मिले बिना ही चली गई वो। बॉयज आर अब्रॉड, मेरे लड़के अब्रॉड रहते हैं, मेरे साथ में सिर्फ और सिर्फ मेरी ओल्डेस्ट डॉटर रहती है और मैं रहता हूँ। और अभी हम लोग यही बात कर रहे थे कि क्रिसमस पे कोई है नहीं, चलो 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 तुम मेरे साथ में घर चलो, खाना बड़ी जल्दी खत्म कर लेंगे। ये सिर्फ कहने के तरीके होते हैं। बोले चलो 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 अभी घर चलो घर चलो, हम तो अभी तुम हमें क्रिसमस फूड को ना खत्म करने में मदद करना ऐसा। स्ट्रेंजर ने बोला नहीं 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 चलूंगा नहीं चलूंगा नहीं चलूंगा, मना कर दिया उसने। अब इतने में आयरन मास्टर ने सोचा कि चलो अब कोई बात नहीं। सो इतने में उन्होंने बोला कि अरे ब्लैकस्मिथ जरूर देखो अभी ये कैप्टन वॉन स्टेल तुम्हारे साथ में रहना चाहते हैं, अब तुम इनको रखना ऐसा। अब जैसे ही मास्टर ब्लैकस्मिथ ने देखा और मतलब you know ऐसा, और वो जैसे ही वहां से गए, मास्टर ब्लैकस्मिथ को समझ में आ रहा था कि ये जो आयरन मास्टर है, ये आयरन मास्टर आखिरी बात नहीं कह कर गए हैं, वो जरूर आएंगे वापस से, ऐसा उन्हें लग रहा था। और ऐसा ही कुछ हुआ। आधा घंटा भी नहीं हुआ था, इतने में उन्हें कैरेज की आवाज आई फौज के बाहर, एक नए गेस्ट आया था। इस टाइम वो आयरन मास्टर नहीं थे, इस टाइम उन्होंने अपनी बेटी को भेजा था। उन्हें लग रहा था कि ठीक है यार इसके पास में पावर्स ऑफ परसुएशन काफी अच्छी है, ऐसा होता है मतलब आदमी लोग इमोशंस अच्छे से शो नहीं कर पाते तो ऐसे ही होता है, मतलब आप अभी ऐसे आ, कोई तो ऐसे बोलेगा अरे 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 चलिए ना भाई साहब, हाँ अरे अभी आप हमने मैंने अपने हाथों से आलू के पराठे बनाए, अब क्या करें फिर, <laughs> अरे क्या हाँ ठीक है भाभी जी चलते हैं और क्या। <laughs> ये यहाँ पर ऐसा था, उन्होंने सोचा कि चलो अपनी डॉटर को भेज देता हूँ क्योंकि अब मैं तो अपने इमोशन शो नहीं कर पाया, मेरे से तो शायद वो नहीं मानेगा, कम से कम मेरी डॉटर से ही मान जाएगा ऐसा।
ये सोचा उन्होंने। अब वो आई, उनके पीछे आ रहे थे वैले, वैले एक मेल, अ, सर्वेंट होता है, वो आ रहा था और उसने अपने आर्म में बड़ा सा फर कोट जो था वो लगाया हुआ था। वो मतलब she was not at all pretty, खूबसूरत नहीं थी वो, पर वो काफ़ी ज़्यादा मॉडेस्ट, काफ़ी ज़्यादा शर्मीली टाइप थी, काफ़ी मॉडेस्ट और शर्मीली थी। और अभी, अ, जब आयरन मास्टर आए थे, एकदम जैसा सब कुछ था अभी वैसे ही सारी चीज़ें थी। हाँ, अभी अभी, अ, मास्टर ब्लैकस्मिथ और उनके अप्रेंटिस जो थे वो अभी अपने बै-, बेंच पे बैठे हुए थे, वापस से वो ऐसे देख रहे थे कि आयरन कब तै-, अ, तैयार होगा एंड ऑल, सब कुछ वैसा ही था। इतने में क्या हुआ, यहाँ पे स्ट्रेंजर को उन्होंने देखा, स्ट्रेंजर स्ट्रेच कर रहा है अपने आप को, सो रहा है। उसने सोचा मुझे इतनी अच्छी जगह कभी भी नहीं मिली, इतनी अच्छी जगह मैंने कभी देखी नहीं, मैं सोया ही नहीं हूँ आराम से, इतना गर्म है यहाँ सो जाता हूँ ऐसा। उसने क्या कर रखा था, अपने फ्लोर पे वो आराम से स्ट्रेच कर रहा था, उसने पिग आयरन को अपना तकिया बनाकर लगाया हुआ था आराम से, ठीक है। यहाँ पे, अ, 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 शक्ल के ऊपर अपनी हैट ढकी हुई थी, आराम से सो रहा था। अब जैसे ही उस यंग गर्ल ने देखा तो उन्हें पता चल गया कि ज़रूर यही है जिसके बारे में पापा बात कर रहे थे। वो गई और जाकर उन्होंने अपनी हैट उठाई। अब बच्चा बारी इसका प्रोफेशन से थीफ था, तो ये क्या चौकन्ना रहता था, ये एकदम ऐसे चौकन्ना होके सोता था कि कोई आ जाए ना, वो सोता ऐसे था ये। अब कोई आ जाएगा ना जैसे तो एक डिशम करके भागेगा, वो एकदम ऐसे प्रिपेयर्ड रहता था, ये पता नहीं है ना कब कौन पकड़ ले। सो इसके लिए जैसे ही उन्होंने बोला तो अभी यहाँ पे वन आई ओपन का मतलब चौकन्ना रहना है, तो एकदम से वो ऐसे जंप हुआ अब्रप्टली और उसने वो डर गया एकदम से, बहुत ज्यादा चौंक गया, बहुत ज्यादा डर गया। अब वो लड़की बोलती है मेरा नाम है एडला विलमैनसन, मेरा नाम एडला विलमैनसन है और मेरे पापा घर पे आए थे और मेरे पापा ने बोला कि आप यहाँ पर रुकना चाहते हो, मैं आपसे बात करने आई हूँ, प्लीज़ आप घर चलिए, आई एम सो सॉरी आपके साथ में किस्मत ने ऐसा खेल खेल दिया है, मजाक कर दिया है आपके साथ में, you are having hard time, तो आप मेरे साथ घर चलो, ऐसा उन्होंने बोला। तो अभी उन्होंने जैसे बोला तो कहीं ना कहीं ना वो बड़ी कंपैशनेटली, बड़ी दया से उन्हें देख रही थी, और जब वो उन्हें देख रही थी तो उन्हें ऐसा लग रहा था ये इंसान ना अफ्रेड है, किसी चीज़ से डर रहा है। ये एकदम ऐसे ही होता है जब आपको आपके पापा ऐसे पूछते हैं और बेटा, और बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है, पढ़ाई, और आपकी शक्ल एकदम ऐसी हो जाती है, पापा समझ जाते हैं ये नहीं डर रहा है, इसके ना जरूर english में मार्क्स अच्छे नहीं आए। इस बेटी तेरे को पता है ना, तेरे को कितनी बार बोला तू फोन चलाता है पर तेरे से ऐसा नहीं हो पाता कि तू चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मैम से पढ़ ले, नहीं हो पाता ना तेरे से, इसीलिए तू डर रहा है। तो यहाँ पे एग्जैक्टली ऐसा हो रहा था, वो एकदम से डरा हुआ था वो एकदम। तो, आ, एडला ने देखा, एडला को लग रहा था जरूर ना ये जरूर या तो कुछ चोरी करके आया और नहीं तो ना ये जेल से भाग के आया है, इसीलिए उसने उसको कंफर्टेबल फील कराने के लिए बोला आप चिंता मत कीजिए कैप्टन, मैं आपसे ज़बरदस्ती नहीं कर रही हूँ, और अगर आपको लगे, जब भी आपको लगे, जब भी आपको लगे आप वापस आ जाना, ठीक है, तो आप वापस आ जाना, हम लोगों को छोड़ के आपको जब भी लगे आप you will be free to go, so आप टेंशन मत करो। एकदम ऐसा लग रहा था। जब उन्होंने ये देखा सो बोला कि बस हमारे साथ में क्रिसमस ईव पे रुक जाओ, वो मेरी इच्छा है, बाकी आपको जब लगे आप वापस आ जाना। उसने इतने फ्रेंडली मैनर्स से बोला कि हमारा rattrap सेलर वैसे तो सख्त था पर यहाँ वो पिघल गया। उसने बोला हाय कितनी औसम है यार ये, अरे चलो कोई बात नहीं, अब क्या है ये तो चल लेते हैं और क्या। सो, उसको एकदम से कॉन्फिडेंस फील हुआ, उसे लगा कि यार मैं इस पे भरोसा कर सकता हूँ। अच्छा कंपैशनेटली, बड़ी एकदम दया से उन्होंने देखा था। तो अभी बोला कि अरे नहीं नहीं, मुझे नहीं लग, मुझे नहीं पता था कि आप खुद आ जाएंगे, मैं बिल्कुल आपके साथ चलूंगा। बड़े रिस्पेक्टफुली उन्होंने जवाब दिया। अब इसके साथ में उसने फर कोट एक्सेप्ट किया, उसने आराम से फर कोट पहना और उसके बाद में अभी उसने यंग लेडी के पीछे पीछे गया कैरेज में, और एकदम से ब्लैक स्मिथ को तो उन्होंने एक नज़र भर के भी नहीं देखा, चला गया सीधा, भाग गया से। <laughs> तो एकदम से चला गया वहां पे। और अभी जब वो मैनर हाउस तक जा रहा था तो उसे ना ईवल फोरबोडिंग्स हुई, मतलब एकदम ना ऐसा नहीं होता हमारे पास ना बटरफ्लाईज होती है पेट में, मतलब अब कुछ अच्छा हो रहा होता है ना तो हमें अच्छी अच्छी ऐसे बटरफ्लाईज होती है, गुदगुदी हो रही होती है, ऐसा लग रहा होता है वाह यार कुछ तो अच्छा होने वाला है, कुछ तो अच्छा होने वाला है, समझ नहीं आ रहा क्या अच्छा होने वाला है, और अच्छा होना। और कभी ऐसा होता है ना कि हमें बुरी वाली बटरफ्लाईज फील हो रही है, कुछ बुरा होने वाला है। मैं तो वैसे भी पनौती हूँ, मेरे साथ तो कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, मैं मैं दूसरों के साथ भी अच्छा नहीं कर सकता। वो इविल फोरबोडिंग, दैट मीन्स उसको इविल थॉट आ रहे थे कि कुछ तो बुरा होने वाला है, और उसको लग रहा था अरे why the devil did I accept the money, या फिर I am sorry the did I steal the money. बोला मैंने क्यों ले लिया उस इंसान का पैसा यार, मैं कैसा फंस गया हूँ, कैसा फंस गया हूँ, वो यही सोचे जा रहा था। बोला अब मैं एक ट्रैप के अंदर फंस गया हूँ और इस ट्रैप से मैं कभी नहीं निकल पाऊंगा। नेक्स्ट डे क्रिसमस ईव थी। अब वहाँ पे आयरन मास्टर आए, उन्होंने डाइनिंग रूम में आए, वो उन्होंने ब्रेकफास्ट के लिए वो वहाँ पर आए थे, और उन्होंने सोचा कि यार अभी you know बोला यार मैं कैसे उससे मिल गया। वो बड़े खुश हो रहे थे। और ऐसा आपको भी होगा बेचारे आपके स्कूल के दोस्त होते हैं ना, स्कूल के दोस्त, पहले जॉब के दोस्त, लंबे जॉब के दोस्त, आपको बहुत याद आते हैं क्योंकि उनके साथ में अपनी अलग ही मेमोरीज होती हैं, और वह कहीं पे भी अनएक्सपेक्टेडली मिल जाता है ना तो फिर मजा आता है, अरे तेरे को पता है हमने क्या किया था, वो दिवाली के अंदर वॉशरूम के अंदर पटाखे फोड़े थे, याद है तुझे? और उनके बच्चे होते हैं और वो बच्चे हाँ पापा, एकदम ऐसा फीलिंग आता है। आपके लिए वो पापा नहीं है ना, आपके लिए तो वो अभी भी एकदम आपका ऐसा है लंगोटिया यार। सो एकदम कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसा हो रहा था, बोला यार मुझसे कैसे मिल गया। फिर उसके बाद में ना वो अच्छे दोस्त थे, अच्छे दोस्त ऐसे टांग खिंचाई नहीं करते अरे तेरे साथ क्या हो गया, देख मेरे पास रुपया है, पैसा है, शौहरत है, तेरे पास क्या है, रैट ट्रैप्स। ऐसा नहीं, बल्कि उन्होंने अच्छा सोचा, बोला उस इंसान को ना मैं पहले खिलाऊंगा पिलाऊंगा, खिला पिला के ना उसको फ्लैश दूंगा पहले, थोड़ा उसके ना जान आए उसकी बॉडी में, फिर मैं ना उसके बारे में RATTRAP से कोई मतलब उसके RATTRAP के अलावा कोई अच्छी जॉब ढूंढूंगा उसके लिए, ऐसा ऐसा उन्होंने बोला। सो बोला कि रैट ट्रैप्स बेचने की बजाय वो कुछ अच्छा कर पाए, हम लोग ये सोच रहे हैं, ठीक है। तो एकदम उन्होंने आ, ऐसा सोचा था। तो बोला कि आ, अभी डॉटर बोल रही थी कि आ, पापा आपको कुछ अजीब नहीं लगता, वो इंसान के साथ में इतना भी क्या बुरा हो गया यार, रिटायर ही तो हुआ था वो इंसान, इतना भी क्या बुरा हो गया, आप देखो तो सही उसकी हालत तो देखो एक बार। बोला मैंने तो एक बार भी मेरे को देखकर ये नहीं लगा कि वो इंसान एजुकेटेड है पापा, वो तो मेरे को एजुकेटेड भी नहीं लग रहा था। और यहाँ पर एकदम उन्होंने बोला अरे थोड़ा पेशेंस रखो, अभी देखना वो नहा धोकर और कपड़े चेंज करके आएंगे ना तो अपने फटे पुराने कपड़ों के साथ में वो ट्रैम्प मैनर्स जो है ना वो भी गिर जाएंगे, फिर तुम्हें देखना वो लगेगा एकदम एजुकेटेड। और एकदम बोला कि लास्ट नाइट वो बहुत ज्यादा एम्बेरस था यार, वो उसने ऐसे हालत में हमने उसे देख लिया था। तो बोला जैसे उसके कपड़े गिरेंगे तो मतलब वो चेंज करेगा अपने कपड़े, ये गंदे कपड़े वो फेंक देगा, तो वैसे उसके साथ उसके गंदे मैनर्स भी चले जाएंगे। और जैसे उसने ये बोला दरवाजा खुला, स्ट्रेंजर एंटर किया और अब वो एकदम पूरी तरीके से क्लीन हो चुका था, एकदम शेव वेव वाले ने उसको नहला दिया था, शेव वेव कर दिया था, साथ ही साथ में उसे सूट पहनाया गया था। और रात में तो जरूर फर्नेस पे से जो मतलब ऐसे फौज की जो लाइट थी उसमें देखा था, अभी तो एकदम उजाला था। और जब ये सब करके और उन्होंने उसे देखा, एकदम वाइट शर्ट और कॉलर वॉलर और पूरे पूरे शूज उसने लाइफ में पहले पहने हुए थे और इतना वेल ग्रूम था कि अब आयरन मास्टर को बिल्कुल पसंद नहीं आया। एकदम से उन्होंने अपनी ब्राउज को एकदम ऐसे एकदम पकड़ करके और बोला, you know, एकदम से उन्होंने सोचा कि अब कोई भी अब कोई भी गलती होने के चांस नहीं है, ये तो एकदम उजाले के अंदर मेरे को पता चल रहा है। And he was like what does this mean, क्या मतलब है इसका, हाँ ये क्या मतलब है, जोर से चिल्लाए वो एकदम गुस्से में, बोला इसका क्या मतलब है। एकदम से वो चिल्लाए और जैसे ही उन्होंने जैसे वो चिल्लाए इतने में उस स्ट्रेंजर ने सोचा ले कैसी इज्जत है यार मेरी, और खाना तो खाने देते। उसे सोचा यार मेरे सारे का सारा जो एकदम पूरा एकदम ऐसा था जैसे चकाचौंध जो थी वो सब चली गई। एकदम चिल्लाते उन्हें समझ में आ गया था कि उनको सारी बात के बारे में पता चल गया है। वो बोलता it's not my fault sir, बोला मेरी गलती नहीं है सर, मैंने तो आपके सामने मैं तो कुछ भी प्रिटेंड नहीं किया था, मैं तो एक गरीब ट्रेडर के जैसा ही था और मैं तो केवल और केवल वहां पर ब्लैकस्मिथ को बोल रहा था कि मुझे रात रात रुकने दो बस, पर कोई बात नहीं सर, कुछ नहीं हुआ है, ज्यादा से तो क्या होगा, ये लो मेरे सूट आप रख लो, मैं मेरे फटे पुराने कपड़े पहन के चला जाऊंगा।
ऐसा उन्होंने सोचा, बोला क्या हो सकता है मैं ऐसा। सो, अभी इतने में आयरन मास्टर ने बोला it was not quite honest either. बोला ठीक है, तुमने प्रिटेंड नहीं किया पर तुमने सच भी नहीं बोला, तुम ऑनेस्ट नहीं थे, और मुझे लगता है कि मुझे अभी शेरिफ को बुला लेना चाहिए, पुलिस को बुला लेना चाहिए, पुलिस बताएगी कि क्या सही है और क्या गलत है। ऐसा ट्रैम्प ने सोचा कि अभी मौका है, अगर मुझे कुछ कहना है और कुछ करना है तो अभी करूँगा, नहीं तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा। तो वो एकदम आगे आया और आकर और टेबल पे आकर और टेबल पे उसने फिस्ट से बोला सर, एकदम से आगे आया और फिस्ट पे एकदम एकदम ऐसे उसने बोला मेरे को ऐसे मत करो आप, मेरे को ऐसा अभी डराओ मत शेरिफ के नाम से ना। वो आगे आकर और फिर देखो उसने क्या बोला, Now I am going to tell you, Mister I, Mister Iron Master, how things are. मैं बताता हूँ आपको कि थिंग्स कैसी है। ये पूरा का पूरा वर्ल्ड जो है ये कुछ नहीं है, एक RATTRAP है। और देखना ये, ये सारी अच्छी अच्छी चीजें जो है ये और कुछ नहीं, सिर्फ चीज है जिसपे, जिसके पीछे हम लोग भागते हैं और हम लोग फंस जाते हैं। और अभी अगर शेरिफ आता है और मुझे लॉकअप में डाल देता है ना, तो एक दिन आप भी फंसोगे, आप भी फंसोगे, क्योंकि ये सही बात है, इंसान कितना भी अमीर हो उसके लालच का कोई अंत नहीं है, लालच का कोई अंत नहीं है, वो लालच तो वो करता ही रहेगा। तो बोला एक दिन आप भी फंसोगे, आप भी फंसोगे इस RATTRAP के अंदर और आप निकल नहीं पाओगे। उन्होंने यहाँ पर एकदम से ही फ्लश्ड, उन्होंने कुछ तो कह दिया यहाँ पे। ओके, इतने में आयरन मास्टर हंसने लगे। Ah, that was not so badly said, my good fellow. बोला कि चलो कोई बात नहीं, क्रिसमस पे शेरिफ को अकेला छोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो एकदम ऑलमोस्ट बद्दुआ दे रहे थे उनको। तो उन्होंने सोचा कि चलो अरे चलो चलो चलो, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, उस शेरिफ को छोड़ देते, तुम जाओ यहाँ से। बोला फटाफट से यहाँ से निकल जाओ, ऐसा उन्होंने बोला। तो जैसे ही उन्होंने ऐसा बोला तो मैन बेचारा जा रहा था और उसने दरवाजा खोला और इतने में वो डॉटर ने बोला I think he ought to stay with us today. I don't want him to go. बोला मैं चाहती हूँ कि आज हमारे साथ रहे, मैं नहीं चाहती कि ये जाए। और फिर वो गई और जाकर दरवाजा बंद कर दिया। इतने में उसके फादर बोलते हैं अरे what in the world are you doing, क्या कर रही हो ये तुम, हाँ क्यों कर रही हो ऐसा, what in the world are you doing, ऐसा उन्होंने बोला। तो इतने में वो बेचारी वहाँ पर खड़ी थी, उसे पता नहीं था क्या जवाब देना है, और बस उसको ये पता था कि वो आज बहुत खुश थी क्योंकि आज घर में कोई आया था, अकेलापन, घर में पहली बार कोई आया था, किसी के साथ वो क्रिसमस सेलिब्रेट करने वाली थी। उसने एक बहुत ही गरीब से इंसान को क्रिसमस प्रॉमिस किया था और अब वो उससे अपना क्रिसमस चीयर नहीं लेने वाली।
तो इसीलिए उसने लगा और इसीलिए वो वैगबॉन्ड के लिए आगे आई। I am thinking of this stranger here, said the young girl. He walks and walks the whole year long, and there is probably not a single place in the whole country where he is welcome and he can feel at home. बोला कि मैं इसके बारे में सोच रही हूँ पापा, ये बेचारा वॉक करता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, और कोई एक जगह भी इसका कोई घर नहीं है। कहीं पर भी ये जाता होगा तो दरवाजा बंद कर देते होंगे, इसको अरेस्ट होने का डर लगता होगा, क्रॉस एग्जामिन करने का डर लगता होगा। मुझे लगता है कि आज कम से कम इसे इसका क्रिसमस चीयर हमें देना चाहिए कि आज अपना क्रिसमस ये बहुत अच्छे से मनाए। अब उसने ऐसा बोला, so iron master mumbled something in the beard. अब आयरन मास्टर तो बोले पापा अब ऐसे करते हो मेरे वीरा को। अब आयरन मास्टर एकदम दया बहन के जैसे अपने अंदर ही कुछ तो कह गया। फिर बोलता है देखो ये जरूर ना तुम्हारी कोई ना कोई ये गलती है, तुम पछताओगी। हाँ ऐसा। सो इतने में उन्होंने बोला कि देखो ना अभी हमने किसी एक ह्यूमन बीइंग को क्रिसमस प्रॉमिस किया, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए ना। इतने में वो बैठता बोलता अरे you you preach worse than a parson. बोला यार तुम तो वो संत लोग होते हैं ना, तुम तो उनसे भी बुरी हो। <laughs> बोला कि तुम तो मतलब उनसे भी ऐसा है कि उनसे भी बेटर है यहाँ पर प्रीच कर रही हो, वो तो ऐसा ज्ञान की बातें बताते हैं और तुम तो क्या हो, क्यों कर रही हो ऐसा ऐसा। वो कहने का उनका मतलब ये था कि वो लोग इतनी ज्ञान की बातें बताते हैं, वो प्रीच करते हैं, अपने सरमन्स डिलीवर करते हैं, भगवान जी के बारे में जो करेक्ट है वो बताते हैं, और you are worse, you preach worse than a parson, तुम तो क्या कर रही हो, क्यों ये वर्ल्ड से तुम्हें क्या मतलब, ये ह्यूमन बीइंग से तुम्हें क्या मतलब, वो ऐसा सोच रहे थे। I only hope you won't have to regret this, मैं तो सिर्फ आशा करता हूँ कि तुम्हें ये रिग्रेट ना करना पड़े, ऐसा उन्होंने बोला। तो इतने में उन्होंने बोला कि ठीक है, बोला कोई बात नहीं। उन्होंने उसको उस स्ट्रेंजर का हाथ पकड़ा और बोला चलो चलो चलो, उसको बिठाया और उसको कहाँ पर लेकर चली गई, वहां पर टेबल पर लेकर चली गई, डाइनिंग टेबल पर। Now sit down and eat, चलो अब बैठ जाओ और खाना खाओ, ऐसा। The man with the rat trap said not a word. वो जो इंसान था RATTRAP के साथ में उसने कुछ नहीं बोला, वो चुपचाप बैठा हुआ था। वो वहां पर गया और उसने आराम से खाना खाया, खाना खाता देखता था ऊपर, खाना खाता था देखता था, खाना खाता था देखता था। वो ये सोचता था, वो ये सोच रहा था कि यार इस, ये लड़की ऐसा क्यों कर रही है, क्या क्रेजी आइडिया होगा इस लड़की के दिमाग में, ये मुझे क्यों बचा रही है, ये क्या बात हुई, आज तक मेरे बारे में तो कभी किसी ने ऐसा नहीं सोचा। तो वो बेचारा ऐसे सोच रहा था। आफ्टर that क्रिसमस Eat at uh, Eve at uh, Ramzo passed just as it always had और उसके बाद में सारी चीज़ें वैसे ही गई। स्ट्रेंजर ने कोई ट्रबल नहीं करी थी। क्यों नहीं करी थी? क्योंकि वो सो रहा था पूरे टाइम, बस वो सो ही जा रहा था, पूरे के पूरे टाइम वो सो रहा था। कभी सोफा पे सोए जा रहा था, कभी गेस्ट रूम पे सोए जा रहा था। वो उसको इतना कभी इतना सेफली वो सोया नहीं था, हमेशा चौकन्ना होकर सोना पड़ रहा था। ऐसा लग रहा था पूरे साल भर की नींद उसने यहाँ पर कंप्लीट की। अभी दोपहर में उसको जगाया गया कि चलो अब उठ जाओ, तुमको क्रिसमस का खाना खाना है। उसने खाना खाया और वापस सो गया। ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सालों से वो सोया नहीं था इतना क्वाइटली जितना यहाँ पे रामजो में वो सोया था। आ, इसके बाद में अभी इवनिंग में क्रिसमस ट्री को जलाया गया, उसको वापस से आ, उठाया गया। वो वहाँ पर ड्राइंग रूम में खड़ा रहा। उसको कैंडल लाइट्स बहुत ही ज़्यादा ऐसे कर रहा था कि क्योंकि वो अंधेरे में इतना सो रहा था ना कि वो कैंडल लाइट्स एकदम से चुभ रही थी आँखों के अंदर। फिर से वो जाकर सो गया। दो घंटे बाद फिर से उसे जगाया गया, उसने क्रिसमस की फिश और पोरिज खाया। एंड then उसके बाद में क्या हुआ, वापस से आ, वो सारे लोगों के पास गया। उन्होंने बोला thank you good night, thank you good night, thank you good night. उसने सबको थैंक यू गुड नाइट बोला और फिर वो वहाँ से चला गया। अच्छा, एक बात और कि उस टाइम पे जब वो थैंक यू गुड नाइट बोल रहा था तो वो यंग गर्ल आई, उसने बोला कि ये मेरे पापा चाहते हैं कि आपने जो सूट पहना हुआ है आप इसको क्रिसमस प्रेजेंट समझ के रख लो, आपको इसको लौटाने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आप अगली क्रिसमस ईव भी हमारे साथ बिताना चाहते हो तो आप आ सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपको कोई एक ऐसी जगह नहीं मिलेगी जहाँ पर आप इतने चैन से सो पाओ खा पाओ तो आप आ सकते हो। ये उन्होंने एज ए क्रिसमस प्रेजेंट उन्हें दिया था और बोला कि आप चिंता मत करना। अब जो मैन था rattrap के साथ में उसने कुछ भी जवाब नहीं दिया। वो केवल उस लड़की को देख रहा था और वो सोच रहा था कि यार कोई इतना दयालु कैसे हो सकता है, कोई एक इंसान किसी के बारे में इतना कैसे सोच सकता है। नेक्स्ट मॉर्निंग आयरन मास्टर और उनकी डॉटर गए, एकदम अच्छे मूड में वो उठे थे क्रिसमस सर्विस के लिए। अभी उनका गेस्ट अभी सो रहा था, उन्होंने उनको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया। कुछ दस बजे की बात थी कि वो चर्च से वापस आ रहे थे और यंग गर्ल एडला जो थी वो बड़ी शांति और बड़ी ऐसे सैड फील कर रही थी। अब ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि चर्च में बताया गया कि क्रॉफ्टर के घर पे चोरी हुई है और जिसने चोरी की है वो इंसान rattrap बेचता है। तो इतने में इन्हें पता लगा कि ये वही इंसान है जिसको उन्होंने घर पे रखा हुआ था और उसके पापा उस पर चिल्ला रहे थे कि देखा पता नहीं अभी तक कितने सिल्वर स्पून्स बचे होंगे हमारे कटलरी में से, वो ज़रूर सब कुछ साफ करके चला गया होगा, पता नहीं कितने और कबर्ड में स्पून्स बचे होंगे, ये वो सोचता है। और इतने में अभी उनकी वैगन रुकी भी नहीं होती है और वो पूछता है वाले से, अरे इधर आ इधर आ इधर आ, वो उसका क्या हुआ, गेस्ट का क्या हुआ, गेस्ट का क्या हुआ? तो वैल वो कुछ लेकर गया क्या, अभी हमें चर्च पे पता चला वो चोर है। तो वैले ने बोला कि वो कुछ भी नहीं लेकर गया है, इनफैक्ट वो तो कुछ दे कर गया है।
सो, अभी वो एक पैकेज ले, ले छोड़ के गया है मिस विलमैनसन के लिए और वो इसे क्रिसमस प्रेजेंट के जैसे छोड़ के गया है। यंग गर्ल ने उसको खोला और एकदम से जब उन्होंने देखा तो वो एकदम खुशी से रो पड़ी। उन्हें एक छोटा सा RATTRAP मिला था और उस RATTRAP के अंदर तीन यू नो टेन क्रॉनर के रिंकल नोट्स थे, पर वो काफ़ी नहीं था। एक बड़े बड़े अजीब सी हैंडराइटिंग के अंदर एक लेटर भी लिखा हुआ था। Honored and noble miss, since you have been so nice to me all day long, as if I was a captain, I want to be nice to you in return, as if I was a real captain. For I do not want you to be embarrassed at this Christmas season by a thief. But you can give back the money to the old man to on the roadside who has the money pouch hanging on the window frame as a bait for poor wanderers. The rattrap is a Christmas present from a rat who would have uh, who would have been caught in this world's rattrap if he had not been uh, raised raised uh, to captain, because in that way he got powers to clear himself. Written with friendship and high regard, Captain Von Stahel. बोला ऑनर्ड एंड नोबल मिस, आप मेरे साथ इतनी अच्छी थी, पूरे टाइम इतनी अच्छी थी कि आपने मुझे एक कैप्टन के जैसे ट्रीट किया। तो मैं इस क्रिसमस पे आपको एम्बेरस फील नहीं कराना चाहता कि आपने एक थीफ को घर पे रख दिया। मैं भी एक कैप्टन के जैसे एक्ट करना चाहता हूँ। मैं आ, मैं चाहता हूँ कि ये तीस क्रॉनर आप उस क्राफ्टर को दे दो जिसने पाउच हैंग करके हम बेचारे गरीब लोगों के लिए एक तरीके से बेट लगा रखी है। और ये जो लेड, ये जो RATTRAP है ये आपके लिए क्रिसमस गिफ्ट है एक रैट से, जिसे अगर आपका कंपैशन नहीं बचाता तो वो इस वर्ल्ड के RATTRAP में फंस जाता। आपने मुझे एक कैप्टन के जैसे ट्रीट किया, आपका धन्यवाद। कहने का मतलब ये है कि ये chapter कहीं ना कहीं हम लोगों को क्या बताता है, ये chapter हमें कहीं ना कहीं ये बताएगा कि अगर आपके अंदर कंपैशन है, अगर आपके अंदर कंपैशन है, पिटी है लोगों को लेकर, आप तरस खाते हो लोगों के ऊपर, अगर आप लोगों की फीलिंग्स को समझते हो और अगर आपके अंदर प्यार है तो प्यार से क्या नहीं हो सकता। आप दुनिया बदल सकते हो प्यार से, जो कि एडला ने किया। एक इंसान जो कि बड़ा खुश था, बड़ा प्राउड था अपनी चोरी को लेकर, उस इंसान ने पैसे लौटा दिए, किसी को हार्म नहीं किया। तो ये तो सिर्फ कहने की बात है कि इंसान को बदला नहीं जा सकता, प्यार से, कंपैशन से उस इंसान को बदला जा सकता है, जैसा कि एडला ने किया। इसके साथ में line by line NCERT explanation of rat trap is done. अब मैं आपको इसके वर्ड मीनिंग्स कराऊंगी ताकि आप chapter को और अच्छे से समझें, और फिर हम करने वाले हैं इसके question and answers as well as MCQs.
सो, अगर आप कुछ भी मिस नहीं करना चाहते हैं और term 2 में टर्म, term1 का बदला लेना चाहते हैं तो फटाफट से Like बटन को हिट कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड ऑल्सो subscribe पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिएगा, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। सो यस, आप ये सब कुछ कीजिए और कमेंट कीजिए अगर आपका कोई फेवरेट पार्ट है इस video में से, और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट में। Bye bye, take care.